लालू रावडी फैमली में जारी जंग के बीच लालू पिशाद यादब के बड़े लाल तेश प्रताप यादब को अपनी पहली ही चाल में मात का सामना करना बड़ा दरसल यह हम आपको इसलिए बता रहे हैं क्योंकि बिहार में दो सीटों पर हो रहे उपचुनाओ को ले करके उमिदवारों की जहां एक और घोसना की गई है वही तारा पुर्विधान समसीट से तेश प्रताप के छात्र जनसक्ती परिशत के समर्थित उमिदवार संजय आदब ने परचा भरा और अगले ही दिन उन्होंने अपना नाम वापिस ले लिया और तेजस्वी के लाल्टेन की रौसनी को तेश करने का एलान कर दिया जिसके बाद बौकलाए तेश प्रता प्यादब ने तेजश्वी यादब के सलाकार पर निसा नसादा है और कहा है कि उनके खिलाफ सी ग्रेट की कहानी रची जा रही है दरसल बिहार में विधान सबा की दो सीटों पर तारापूर और कुसेस्तोर स्थान में उपचुना हो रहे हैं दो सीटों पर होने वाले उपचुनाव बिहार की सियासत के लिए काफी एहम हो गया है इस उप्चुनाव की परिनाम विहार की सियासत की दिसा तै करने वाली है लिहाजा जदियू से लेकर राज़त ने जी जान लगा दिया है इसी बीच अपने भाई से नाराज चल रहे तेश्पताप यादम ने बड़ा दाव खेल लिया था तेश्पताप यादम ने कुछ दिनों पहले अपना नया संगठन छात्र जनसक्ती परिशत बनाया उस संगठन के नेता संजय आदम ने तारापूर सीट से नेदलिये उमिदवार की तौर पर नामांकन कर दिया तारापूर से नामांकन करने के बाद संजय आदब ने कहा कि चुकी छात्र जनसक्ती परिशत को चुनावायोग से मानता नहीं मिली है इसलिए वो निदलिये उमिदवार के तौर पर मैदान में उतरे हैं सुक्रवार को नामांकन करने के बाद उन्होंने दावा किया कि उनके लिए शुनाव प्रचार करने तेश पताप यादब भी आएंगे संजय आदब ने ये भी कहा कि तेश पताप यादब की सहमती से ही उन्होंने नामांकन का परचा भरा है तेशपता प्यादब की दूत बताय जा रहे संजय आदब ने सुक्रवार को नामांकन किया लेकिन अगले ही दीन पलट गए सनिवार की रात वे तेजश्वी आदब के घर पर पहुंच गए तेजश्वी के सामने उन्होंने राज़त की सदसिता लेते हुए नामांकन वापस लेने का एलान कर दिया संजय यादव ने कहा कि वे गलत फहमी में चुनाओ लड़ने चले गए थे अब राज़त उमिदवार को जिद दिलाने का काम करेंगे अपनी पहली चाल में मात खाय तेश्पता प्यादव ने संजय यादव के पलटने के बाद ट्विटर पर जवाब दिया तेश्पता प्यादव ने कहा कि संजय यादव की उमिदवार को लेकर उन्होंने खुद नहीं कहा था तेजस्वी के सलाकार खुद ही सी ग्रेट फिल्मों जैसी स्क्रिप्ट लिख रहे हैं ट्विटर पर तेश्पताप यादब ने लिखा मेरे लिए चुनाव में आदर्निये तेश्पताप यादब जी प्रचार करेंगे संजय यादब जनता के लिए संजय यादब जी ने अपनी उमिद्वारी वापिस ले ना मैंने कुछ कहा ना लिखा तो इसमें मेरा क्या रोल था ये तमाम बाते तेश्पताप यादब ने लिखी वहीं तेश्पताप पर अपने ट्विट में किसी का नाम तो नहीं लिखा लेकिन ये सब समझ रहे थे कि उन्होंने किस पर हमला बोला है तेश्पताप कह रहे हैं कि उन्होंने कुछ नहीं किया और ये सब कहानी तेजस्वी के सलाकार संजय यादब ने रची है तेजश्वी के लिए सियासी रन्निती बनाने वाले संजय आदव हर्याना के रहने वाले हैं तेश्पताप पहले भी अपने भाई के सलाकार पर निसाना साथते रहे हैं वे संजय आदव पर कई गंभी रारोप लगा चुके हैं तो तेश्पता प्यादब के छात्र जनसक्ती परिसत के समर्थित उमित्वार संजय आदब ने परचा भर कर नाम अगले ही दिन वापिस ले लिया और तेजश्वी आदब से उनके आवास पर मुलकात की जिसके बाद जो तस्वीरे निकल के आई कल बीते रात की वो आपने द की अलाकि उन्होंने नाम नहीं बताया कि वो किसके बारे में बोल रहे हैं लेकिन उस बातों के बात ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि तेश्वी आदब या संजय आदब कि इसके बारे में तेश्पता प्यादब ने ट्विटर से हमला बोला है आप बने रहें फर्स्ट